कि लास्ट वाजी वीडियों में काफी ज्यादा मतल एक खराब चीज हो गई थी हमें कि हमारा सार रैंक जा चुका था है पर कोई नहीं हम लोग अपना रैंक को दुबारा से अर्ण करेंगे ठीक है तो भूसी के लिए आज हमें फ्रीफार खेलने वाजे हैं प्याइब को स्काईर चाहिया अभी आप सम्सक्राइब कर दो चाहिए तो आज हमें खेलने जा रहे हैं क्लाश स्क्वाड या मैं कहा रहाहूं कि आज हमें खेलते हैं सोलो ही खेलता है सोलो मैंने बहुत कम खेला है इसी चलो स्टार्ट करते हैं और राइट गाइस कुछी दिर मैं लोगा लॉबी में आ चुके हैं यह देखो काफी अच्छी चारक्टर से मेरे पास तो थे यह स्कायर है तेखो मरे लेवल अभी पाइफ यह सिक्सी है लेकिने आ सब्सक्राइब करें तो और राइट गाइस कुछी देर में हम लोग आ चुके होंगी ओ भाइया फ्रीफायर यह नॉर्मल प्रिफायर मैक्स है अरे यार यह क्या ऐसा जगह है यार मैंने तो आज तक अभी इंगी से देखा नहीं पर फिर भी जगह कमाल की है यार इतनी मस्त जगह इजे कहीं न कहीं तो अच्छी जीन मिली जाएगी न्यू मैप है यार इसी वाज़े सब्सक्राइब करगों डाइब मारते हैं वो प्लेयर को हम लोग सभी तेजी से उतर रहा है इंको नहीं हम लोग तो अलागी मतब अच्छी जगहां तो आज भी फ्री फायर नहीं नॉर्मल फ्री फायर मैक्स खेलंगे है ना मैक्स मेरे उतरते ही उतरते ही लोग तो कुछ एलिमिनेशन में कर चुकी है यार मेरे को जल्दी समाने लेनी होगी चलो आते आते एक मेड किट मिल गया बढ़िया बात है और आप देखने चलो शॉट्गन एयर एम उभी उठा लेते हैं शॉट्गन जब तक अपने पास है मतब यह समझ दो क्लोज रेंज का तो काम हो गया लेकिन अभी शॉट्गन के लाम नहीं नचलेगा एमपी फॉट्टी चलो मिडर मदा क्लोज के लिए एमपी फॉट्टी मिल गई हेलमेट रेवल थ्री उठा लिया है न मैंने देखता हूं हाँ यह एमपी फॉट्टी इसकीन है क्या नहीं नॉर्माल एमपी है मेरे को काफी ध्यान से रहना पड़ेगा गाईज यहां पर कौन सी एमपी है एसमजी एमपी ना अरे यार मेरे को एक एर एमपी पड़ेगी चलो हाँ एसमजी मो आ गई वेस्ट आ गया ग्लू वाल भी आ गया लेट्स गो अभी अपने पास एनफ समान हो चुका है गाईज और मेरे को देखना है लोग कहां पे हैं तो मेरे को लग रहे लोग उस पार होंगे तो मेरे पास दो ग्लूवल एक्चुली नियू मैप का तो मेरे को मेरे को उतना कुछ एक्सपिरियंस नहीं है नियू मैप पे तो डूओ में तो पिछ्छे भार भी वहीं था ओके सामने से दो दोगों की फाइब चल रही है ओ शॉट गन क्यों यार अंपी में से मारेंगे एंपी फॉर्टी है न अपनी एंपी फाइब से मार रहे थी इसको रिजोड करो हाँ चलो आप शॉट गन लेके भागते हैं कुछ और लोग दिखे थे हाँ वो तो रहे है इसको एंपी से डाउन कर दो चलो एंपी रिजोड कर देते हैं तब तक चलो सब को यहां पे लूटना आता है और मैं आप एंपी फाइफ यह दो क्यू उठा रहे है यह तो मेरे को समझी में नहीं आ रहा है शॉट गन लेके ही जढ़ेंगे देखो सामने से मतलब एक काफी ज़दा मतलब अच्छी लोग आ रहे है जिनके साथ मेरा कड़ी टकर हो सकती है सामने में एक है सामने में एक है इसको तो मैं एंपी से ही उडाऊंगा रूख जब है देखा अच्छा अच्छा देखते ही देखते आप लोगों के सपोर्ट के वज़े से चार किज हो गए शॉट गन खतम हो चुकी है मेरी अब बस एक के बचिए के 47 अब इस अकेदी गन से देख सकते हैं कितना दाडाई करूंगा अकेदी गन नहीं फेक नहीं चाहिए थी यार मेरे को चलो कोई नहीं यह तो आते जाते तोड़ी सी लूट करते हैं अभी क्योंकि चार किल्स तो कर दिये इतना सबना काम हो जाएगा तब एनफ चार किस हाँ आते चार किल्स काफी है लेकिन अभी मेरे को लूट करना है लेकिन एक एक फॉर्टी सेवन है वैसं नहीं कम है यह भाए पांच किल्स एम्चिए काफी वेस्ट होगे यार मेरी शुट काफी वेस्ट होगे वहँ चल प hijo चलो चलो एक एक में की बहत आयमों दे दो और एक के मैं उठा लेते हैं काफी आयमों है कि अपने पास यहां पर नीचे देखां देखते हैं कोई है कि नहीं पूरा पीछे मूड के देखते हैं यहां पर कुछी मीटर की दूरी पर है हैं यहां पर ऊतना कुछ काम और पड़ी है निचे पांच के फिर ठीक है वहां वहां और यह वह वहां से जा रहा है यार और कोई गन नहीं है क्या है यार और कोई गन नहीं है यार मैंने मुझे अपनी प्यारी है यह के 47 भाड में एंफूरेवन उठाओ प्यादे MP40 को रिजोड करो चलो MP40 को करा रिजोड एजी आम उठाओ और कुछ है क्या स्कोप उठा देते हैं और स्कोप लगा दिया है ना स्कोप स्कोप तो मैं स्कोप को यहां पर ऐसे दगाते हैं और मुझे तो नहीं आता चलो कोई नहीं अभी MP40 रिजोड़ेड है क्या अपनी नहीं मैं तब सारी गन को रिजोड कर रहो इससे क्या होगा नगाइस की यह को यहां पर कुछ नहीं है और हाँ यह नियू मैप का काफी अच्छा चीज है तो लोग जदी जदी दीख जा रहे हैं को पीछे से तो नहीं नमारेगा स्काइजर स्काइजर की तो आज किसमत चमक गई यार स्काइजर की आज किसमत चमक गई मेरी भी किसमत चमक गई इतनी मतब जदी जदी किल समिधरे मेरे को इस गारी एक सुचोब्इस कीडर मिटर की स्पीड से जा रही है किया ही बात है यार इस गाड़ी को चुप चाप से गाड़ी को यहां लगाते हैं यहां पर लोगों को देखते हैं अरे लोग मेज रहे जो हो कौन मार रहे हैं यार कि रुख जो मेरे को यह वादी गन लेने दो इसको रिजोड करो और अब दिखाते हैं कहां हो कि सामने में यह ओ नहीं तो हैं मेरे को दिखी निकालो अभी न हुआ यह हमें मार रही थी मतब इतनी कम एच्पी पर मैं लड़े जा रहा हूं मेडिकिट वगेर बात में मारेंगे हां चलो बहुत सारी गन मिल गए तो अभी मैंने एक एच्पी के दिए मार देता हूं मेडिकिट हाँ चलो अभी नहों गया काम ऐसे एसम जी हां सब मशीन का लोखा अनसे मिल की मेरे पास नहीं है की का कैसे जुगाड करो मैं और कि लोग मिलने रहे हैं लोग तो काफी मिल गया राठ की सपनी तैसे ही लोगए एक तो वहां पर थी मेरे को पता चल गया नदी पार करनी पड़ेगी क्या वैसे पार करोंगा तो मेरे को ठीकी चीज मिल सकती है देकिन कि यह क्या है इन हेदर रिपेर आर्मर कर देते हैं कुछ इपी बढ़ा देते हैं और सामने में कोई है क्या कोई होगा तो मैं उसको धड़े उड़ा हूंगा मैं सोच रहे हैं नहीं वाला घकी आसम प्हाल जब से इसे ड्राइव करते हैं की गरती अजी बहूंतर वहीं गाड़ी अची थी काफी स्पीड चल रही थी मत्भ पहले तो में सोजों में काफी बुरा हाल कि यह इस मार्स लोग में काफी अच्छा है हाल मेरा बहुत अक्चे है इसको सामने जाके मारेंगे यार इसे सामने जाके मारेंगे यह निकादो इसे रिजोड करो ओभाई ओभाई चलो नौकिल्स अब सिर्फ और सिर्फ 18 लोग ही बचे हैं हाँ चलो इसे रिजोड मारें जादी से इआप एक सूपर मेट दे देते हैं है क्याई धिक्कत है दोड़ के चलो इतना टाइम नहीं है अच्छा हुआ भी तो तो सुलू में देखो देखो आगे में एक और बंदा है तो इसे MP से उड़ाएंगे MP में देखो अब इसको यह कहां बचके भाग रहा है यार इसकी आमो कतम हो गई है क्या चलों होंस्टर की 10 किल्स अच्छा बात हमारे साथ तो काफी मस्त हो रहा है और इसके पास अच्छी चीज नहीं थी कितनी यार मेरे को MP 40 की आमो चाहिए पीछे में पीछे में कोई ना कोई तो है वो देखो वहां पर है वो चलो उसे मारते हैं बैट लेके चलो और यहां पर दो तिन लोगों के फाइट छिडी हुई है मेरे को भी वहां पर चलना अब इस तो अब यह तो नहीं बताया है यह तो नहीं बताया है कि कि मतब मैं मैं यूट्यू चाहिए खुद बोलते हैं से रुज्जो एक बंदा यहां पर भी था ना पहले इसे रिजर्ट बारू चुपके तो नहीं बैठा हुआ है अगर चुपके बैठा होगा तो मैं नहीं छोड़ूंगा सेफ जोन काफी बढ़ा है यह बात तो कह सकते हैं बाई करने के लिए क्या है कि ट्रीटमेंट मीनी उजी मेडिकी को देदो अधर भी देदो ट्रीटमेंट पिस्टल भी देदो इससे इससे क्या फाइदा हो जाला या लेकिन अब मुझे नहीं गंश को रहता है इसे मारें 12 किस बिक सिर्फ शिफ आठ लोग बचें चलों अब बताता हूं इसे रुज्जा चलो 15 के डैमेज और अभी बैट लेके चलो जल्दी से काफी किल्स में गए यार इकने की तो उम्मीद नहीं थी अरे मुझे बचके कहां जाएगा मांस्टर की डो इन एक इने दर से काम चल जाएगा अपना कटाना वगेरा तो नहीं चाहिए कटाना देता हो ना कटाना से सबसे तेज भागेगा चलो जबा कितनी तेज भाग रहा है कटाना से वगेरा अभी नहीं दोको वहां पे भी एक है यह से तो मैं नहीं चोड़ 안गा नहीं अभी नहीं अभी नहीं कटाना देके दोड़े अभी कटाना देके पूरी दोड़ेंगे इसके बाद में इसको यहाँ चलके बताऊंगा तो क्या इसका एच्पी काफी कम था इसके साथ ऐसा हो गया तो लोगों को और मारना है फिर अपना गेम हो जाएगा और एच्पी फूल है ठीक है दो लोग बस बस का इस दो लोग और तुम्हारे भाई का बूया बूया कंपलेशन तो अभी मैं कहां जा रहा हूं मुझे खूद नहीं पता देखिए जोग आर्मर को रिपेर कर देते हैं और और राइट गाइस अभी एसमजी नहीं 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 इसमजी नहीं इन्हेलर दे देना इन्हेलर काम की चीज़ है देखो एक यहां पर है इसे रिलोड करो और इसे बता दो अब सिर्फ एक बंदा बचा है अब उस बंदे को डूनने में आप एको फटा है यू एमपी नहीं चाहिए अब सिर्फ एक बंदा बचाहिए देखो यहीं तो है और राइट बूया चाहिए यह बूया होगे शक्तिरा कि वाइज सब्सक्राइब करते हैं दो बूया श्ट्रीक्स हो गई हीज हमने ने किये यह बहुत अच्छी बात है हीज हमें ज्यादा नहीं करना है क्योंकि अच्छी बचा के खिली हमें जोने और देखो सारे मतल टास्क कंप्यूट होगे तो इसे क्लेम कर देते हैं तो बाद में क्लेम करेंगे तो चल्ड़ेज अच्छी प्रवाइज है अगर आपको वह पसंदा ही तो जाकि यह सब्सक्राइब करो और सब्सक्राइब करो